साथियों, Congress देश की सबसे बड़ी दलित विरोधी पार्टी है। इस पार्टी ने दो दो बार डॉक्टर आंबेडकर को चुनाव हरवाया। उनको डर था बाबा साहब डॉक्टर आंबेडकर जी अगर पार्लियामेंट पे आएंगे और उनकी आंखों में आंख मिलाकर सवाल पूछेंगे तो ये जवाब नहीं दे पाएंगे। और अब तो इनका एक वीडियो भी वायरल हो रहा है। Congress ने आरक्षण खत्म करने का प्लान बना लिया है। जब तक modi है, एस सी, एस टी और O B C समुदाय को संविधान से मिले आरक्षण का हक कोई नहीं छीन सकता। साथियों, Congress देश की सबसे बड़ी दलित विरोधी पार्टी है। इस पार्टी ने दो दो बार डॉक्टर आंबेडकर को चुनाव हरवाया। उनको डर था बाबा साहब डॉक्टर आंबेडकर जी अगर पार्लियामेंट पे आएंगे और उनकी आंखों में आंख मिलाकर सवाल पूछेंगे तो ये जवाब नहीं दे पाएंगे। इतने वो बाबा साहब से डरते थे, इसलिए दो दो बार उनको पार्लियामेंट में न पहुंचे, इसलिए भांति भांति के षड्यंत्र किए। इन्होंने संसद के सेंट्रल हॉल की उनकी तस्वीर तक नहीं लगने दी। वो इतने डरते थे बाबा साहब से कि अगर संसद भवन में उनकी तस्वीर लग जाए तो भी ये कांपते थे। दलित हिंसा की सबसे ज्यादा घटनाएं Congress के राज में ही हुई है। और अब तो इनका एक वीडियो भी वायरल हो रहा है। इनके एक नेता जिन्होंने मिर्चपुर कांड के समय भी दलितों के साथ बदनीयत दिखाई थी, उनके ऑफिस में Congress कार्यकर्ता डंके की चोट पर ताली पर ताली लेकर के सीना तान करके कह रहे हैं कि एक दिन तो आरक्षण खत्म होगा ही। यानी Congress ने आरक्षण खत्म करने का प्लान बना लिया है और उनके लिए हरियाणा इसका टेस्ट स्टेट होने वाला है। लेकिन साथियों, जब तक बीजेपी है, जब तक modi है, एससी, एसटी और ओबीसी समुदाय को संविधान से मिले आरक्षण का हक कोई नहीं छीन सकता।